नमस्कार साथियों, आप सभी का डायरेक्शन विजन के ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म में स्वागत है। और आज हम बात करेंगे alp में जो MCQ टाइप क्वेश्चन है जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, उसमें टॉप टेन क्वेश्चन हम लोग सीरीज लेके आए हैं। मींस आज आपका टॉप टेन क्वेश्चन देखेंगे जो alp में पूछे गए हैं। मींस अभी तक जो क्वेश्चन पुटअप हुए हैं उसमें दस ऐसे क्वेश्चन आपको मिलेंगे जो alp में ही सिर्फ alp में पूछा गया। तो चलिए, यदि आप alp का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हमारे साथ बने रहेंगे। दस क्वेश्चन का आप अपना आंसर रिवाइज करेंगे। देखिए, पहला क्वेश्चन हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, तकनीकी विद्यार्थियों को अपने अध्ययन काल में ही डॉट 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 का अध्ययन करना चाहिए। मतलब तकनीकी विद्यार्थी जो आप iti, डिप्लोमा आदि में टेक्निकल में पढ़ रहे हैं, वो स्टडी पीरियड में ही किसका अभ्यास करना चाहिए? सुरक्षात्मक उपायों का, हस्त औजारों का, मशीन पर कार्य करने और ये सभी। देखिए, alp मतलब आरआरबी alp 2009 में एक क्वेश्चन पुटअप हुआ है और ये क्वेश्चन जैसे कहा जाता है कि टेक्निकल में है तो बहुत सारे मशीन्स को वर्क करना होगा, आपका हैंड ऑपरेटेड टूल या किसी प्रकार का टूल को ऑपरेट करना होगा, मेजरिंग टूल को ऑपरेट करना होगा। लेकिन सबसे मुख्य क्या है कि जिस समय तकनीकी विद्यार्थी अपने अध्ययन काल में सबसे महत्वपूर्ण क्या होना चाहिए, किसका अभ्यास कराना चाहिए, तो होता है सुरक्षात्मक उपायों का, हस्त औजारों का, मशीन पर कार्य करने वाले और ये सभी। देखने में लगता है कि ये सभी, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है कि उसमें फर्स्ट ऑफ ऑल होता है सुरक्षात्मक उपायों का। कहा जाता है कि तकनीकी जो टेक्निकल स्टूडेंट होते हैं अपने ही स्टडी पीरियड में, अपने अध्ययन काल में ही सुरक्षात्मक उपायों का अध्ययन करना चाहिए। जैसे कार्यशाला में ढीले कपड़े, टाई, मफलर आदि पहनकर कार्य न करना, कार्यशाला में सदैव बूट पहनकर कार्य करना या चलना आदि। किसी भी मशीन की जानकारी प्राप्त किए बिना मशीन को नहीं चलाया जाता। ये सब ऐसे हैं जैसे यदि किस प्रकार का आग लगा है उसके अनुसार आ, जो अग्निशामक यंत्र का ऑपरेट करना एक प्रकार का वो भी एक सुरक्षात्मक उपाय होता है। तो पहला क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो आपका ये सही होगा। दूसरा क्वेश्चन देखेंगे, बिजली का झटका लगे व्यक्ति, बिजली का झटका लगे व्यक्ति को निम्न में से कौन सा पेय पदार्थ नहीं पिलाया जाता है? चाय, कॉफी, पानी और ये सभी। यदि कोई व्यक्ति बिजली से झटके से पीड़ित है, यदि कोई व्यक्ति को बिजली का झटका लगता है तो उसको किसी प्रकार का कोई पेय पदार्थ, यहाँ जो चाय, कॉफी, पानी ये सब नहीं पिलाना चाहिए। यानी, यानी आंसर इसका जो दूसरे का होगा वो आपका आंसर डी सही होगा। ओके, अब आगे देखिए हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट पर। आ, तीसरा क्वेश्चन है, आ, तीसरा क्वेश्चन, चित्र में प्रदर्शित चेतावनी संकेत, देखिए ये सेफ्टी से है, चित्र में जो प्रदर्शित है चेतावनी संकेत आपका ए एल पी 2012 के क्वेश्चन है, आ, आग लगने का खतरा बताता है, विषाक्त मतलब विष का खतरा को बताता है, फार्क लिफ्ट को बताता है, इनमें से कोई नहीं, ठीक है ना। तो आपको ये बताना है कि जो चित्र में दिखाया गया है इसमें कई सारे सेफ्टी सिंबल यूज किया जाता है, चाहे रोड पर चलने के लिए, चाहे हॉस्पिटल के लिए, इंफॉर्मेटिव हो, ठीक है ना, आदेश देना, निर्देश देना, मना करना, ठीक है ना। इसमें आपका एक चेतावनी एक तरीके से प्रदर्शित है। तो चेतावनी संकेत जो यहाँ पर दिखा रहा है, चेतावनी का संकेत, वो विषाक्त को खतरा नहीं, आंसर जो तीसरे का है वो बी सही होगा, आग लगने का खतरा नहीं होगा, फार्क लिफ्ट नहीं होगा, ठीक है। 2012 का क्वेश्चन है एलपी में, और ये तीन तीसरे का बी आंसर सही होगा। यदि इसको हम लोग टिक भी लगाएं तो ये आपका बी आंसर सही हो जाएगा। ओके, देखिए answer is B is the correct. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौथे की तरफ। जहर से खतरे के लिए, देखिए एकदम सेम टू सेम, विषाक्त मतलब विष मतलब जहर, जहर से खतरे के लिए कौन सा चिन्ह प्रयोग किया जाता है? जहर से देखिए ऑप्शन ए में कुछ आ, वो भी एक प्रकार का आ, आ, एक प्रकार का वो भी एकदम सेम टू सेम त्रिभुजाकार शेप है, जाहिर सी बात है कि आपको चेतावनी दे रहा है। दूसरा में भी चेतावनी दे रहा है। तीसरे वाला सिंबल जो होता है वो एक प्रकार का इंफॉर्मेशन बेस होता है, जैसे हॉस्पिटल में प्लस का साइन, तो ऊपर दोनों में होगा, नीचे वाला सी तो होगा नहीं। तो कह रहा है कि ऐसा कौन सा है जिसमें जहर के खतरे, जहर के खतरे मतलब विषाक्त। तभी उसका तीसरा क्वेश्चन आप देखे थे इसके पिछले वाला में जो है वो आपका ए त्रिभुज था, इसमें भी एक प्रकार विषाक्त के खतरा को प्रदर्शित करता है। तो यहाँ पर भी जहर के खतरे के लिए जो आंसर होगा वो आपका जो बी आंसर सही हो जाएगा। Okay, answer is B is correct. आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा चिन्ह विकिरण से खतरे को दर्शाता है? विकिरण से खतरे को दर्शाता है, ठीक है ना। तो रेडिएशन सी होता है, मतलब सभी एक प्रकार की चेतावनी दिखाता है कि भाई आग से बचे रहो, कोरोजन से बचे रहो, ठीक है, लेजर से बचे रहो। और नेक्स्ट जो है डी द रेडिएशन, मतलब एक आग लगने का, एक कोरोजन का, एक आपका लेजर बीम का, एक आपका रेडिएशन का। तो जो हमसे पूछा गया है वो आपका किसका है? रेडिएशन के खतरे को, ए रेडिएशन, ठीक है ना। तो <clears throat> जैसे सपोज कि आप बिल्डिंग कर रहे हैं और बिल्डिंग में बहुत सारे रेडिएशन, इंफ्रारेड रेड आदि निकलता है जो आंखों और त्वचा के लिए हानिकारक होता है। उसको बचाव के लिए भी आपको यहाँ पर यदि ऐसा प्रदर्शित है तो समझ जाएंगे कि रेडिएशन के खतरे को बता रहा है, यानी answer is D is the correct. Okay, आगे हम लोग क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट सिक्स की तरफ बढ़ते हैं। तेल युक्त फर्श को निम्न में से किससे साफ करना चाहिए? रेत से, जैसे तेली यदि कोई पदार्थ फर्श पर गिर गया है तो रेत से साफ करना चाहिए, जल से साफ करना चाहिए, कॉटन वेस्ट से या फिर कार्बन डाइऑक्साइड से, ठीक है ना। तो किससे साफ करना चाहिए ये आपसे पूछा गया। तो कहा जाता है कि भाई तेल युक्त फर्श है उसको रेत से साफ कर देना चाहिए। रेत से साफ करने पर पैरों में स्लिप कम होता है ना, साफ फ्लोर या मशीन से ना, इसको ठीक से सफाई यदि नहीं होता है तो दुर्घटना होने की भी चांस होता है। इसलिए प्रयास ये रहता है कि जो भी मशीन का फर्श हो उसको साफ सुथरा रहे। फिर भी यदि तेली पदार्थ आदि गिर जाता है तो उस पर रेत से साफ करना चाहिए। यानी आंसर इसका जो होगा वो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट यदि बात करें क्वेश्चन नंबर सेवन का, वो भी एएलपी। देखिए सब एएलपी में क्वेश्चन पुटअप हुआ है, मतलब इसके पिछले जो भी हमारा सीरीज चल रहा था वो कॉमन था, उसमें डीआरडीओ में या इसरो में, एएलपी में, आरआरबी में, जेई में जो पूछा गया वैसे क्वेश्चन थे। बट अभी यहाँ पर जितने क्वेश्चन हम सेलेक्टेड आपके साथ साझा करेंगे, ये जो सीरीज हम लोग का चल रहा है वो ओवरऑल एएलपी बेस है। यदि आप एएलपी का प्रिपरेशन करना है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको टॉप टेन अच्छे अच्छे क्वेश्चन मिलते रहेंगे। सूचनात्मक संकेत, संकेत का मतलब सूचना देना, संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? इनकी पृष्ठभूमि नीली होती है। नो, पृष्ठभूमि नीला नहीं होता है। नीली पृष्ठभूमि आपका जो होता है वो आपको एक प्रकार का आदेश करता है कि भाई मास्क लगाओ, टोटी बंद करो, ठीक है ना, निर्देशित करता है, निर्देशित, निर्देश देता है। इनकी पृष्ठभूमि वृत्ताकार होता है। देखिए पृष्ठ, वृत्ताकार पृष्ठभूमि में नीली आकृति सफेद आदि का होता है, तो इन एक प्रकार का आपको निर्देश देता है। इनकी पृष्ठभूमि हरी होती है, तो हरा पृष्ठभूमि तो सही है। इनकी पृष्ठभूमि त्रिभुजाकार होती है, या सॉरी इनकी आकृति त्रिभुजाकार होती है, नहीं त्रिभुजाकार आकृति में यदि कोई है तो समझ जाइए कि आपका चेतावनी होता है। तो ओवरऑल यदि इसका आंसर देखा जाए तो answer is C is the correct answer. Question number eight का देखिए, निम्न में से श्रेणी डी, जैसे ए श्रेणी, बी श्रेणी, सी श्रेणी, डी श्रेणी होता है। डी श्रेणी जो होता है वो अधिकतर जो मेटल में यानी कि विद्युत में लगी आग बुझाने के लिए डी, या विद्युत में लगी आग को हम डी श्रेणी की आग कहते हैं, और उसको बुझाने के लिए हम कार्बन टेट्राक्लोराइड सीटीसी का प्रयोग करते हैं। लेकिन यहाँ पर निम्न में से श्रेणी डी की आग में प्रयुक्त ईंधन कौन सा है? देखिए मैग्नीशियम है, जिंक आदि रासायनिक पदार्थ है, द्रवित गैस है, पेट्रोलियम पदार्थ है, उपरोक्त सभी। चाहे पेट्रोलियम पदार्थ हो चाहे द्रवित गैस हो, ये आपका तो डी श्रेणी में नहीं आता है। मैग्नीशियम, जिंक और रासायनिक जैसे पदार्थ में यदि कोई आग है, मतलब ये सब रासायनिक, उसमें आपका डी श्रेणी में आता है। यानी जो इसका आंसर होगा वो ऑप्शन ए सही होगा क्वेश्चन नंबर आठ का। और ये 2005 का क्वेश्चन है एएलपी में।
निम्नलिखित में हाइलोन टाइप, मतलब निम्नलिखित में जैसे हाइलोन, हमने अभी आपसे बात किया था कि भाई हाइलोन जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, कार्बन टेट्राक्लोराइड बेस में, ठीक है ना, कार्बन टेट्राक्लोराइड बेस में। जैसे निम्नलिखित में हैलोन टाइप आग बुझाने वाला यंत्र कौन सा है? निम्नलिखित में है, निम्नलिखित में हैलोन टाइप आग बुझाने वाला यंत्र कौन सा है, ये आपसे यदि पूछा जाए तो आप बताएंगे जल युक्त आग बुझाने वाला यंत्र, शुष्क पाउडर आग बुझाने वाला यंत्र और सीटीसी आग बुझाने वाला यंत्र और उपयुक्त। निम्नलिखित में हैलोन टाइप, हैलोन जो है सीटीसी का ही फॉर्म है, मतलब सीटीसी फॉर्म जो होता है उसको हैलोन टाइप यदि आग यानी डी श्रेणी की आग में लगी बुझाने के लिए हम लोग जो होता है सीटीसी यंत्र का प्रयोग करते हैं। तो इसमें जो आंसर हो जाएगा वो किसका होगा, सीटीसी का प्रयोग किया जाता है। जैसे कहा जाता है कि भाई डी श्रेणी की आग में प्रयुक्त ईंधन जैसे मैग्नीशियम, जिंक आदि रासायनिक पदार्थ, अभी हमने बात किया था कि डी के अंतर्गत बिजली के जैसे तारों में, उपकरण अन्य धात्विक पदार्थों में जो आग लगते हैं उसको हम डी श्रेणी की आग बोला जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर सीटीसी वाला आग बुझाने वाला यंत्र जो होता है वो हैलोन टाइप, हैलोन टाइप की प्रयोग किया जाता है। और इस प्रकार की आग बुझाने के लिए जल का कभी बौछार वाला प्रयोग नहीं करते हैं, न तो शुष्क पाउडर उपयोग ज़्यादातर करते हैं, ज़्यादातर सीटीसी का प्रयोग करते हैं हैलोन वाले में। तो इस प्रकार से आंसर जो होगा इसका वो आपका सी सही हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन लास्ट और दसवां क्वेश्चन जो है, इलेक्ट्रिकल केबिन में लगने वाली आग को बुझाया जाता है <clears throat> तेल से, पानी से, सीटीसी आग बुझाने वाले यंत्र से, फोम टाइप आग बुझाने वाला यंत्र। तो बात करें कि इलेक्ट्रिकल केबल में लगने वाले आग को सीटीसी आग बुझाने वाले यंत्र से बुझाया जाता है। और हम इसको डी श्रेणी की आग भी कहते हैं कि भाई डी श्रेणी की आग है जिसको बुझाने के लिए सीटीसी का प्रयोग करते हैं, ठीक है ना। डी श्रेणी के आग का मतलब कि धात्विक पदार्थ में जैसे कि बिजली के उपकरण, तार आदि में लगाया जाता है। इसके लिए कभी-कभी क्या होता है कि बुझाने के लिए जो कार्बन डाइऑक्साइड शुष्क चूर्ण का भी प्रयोग कर लिया जाता है, लेकिन यहाँ पर तो है नहीं। इलेक्ट्रिकल केबल में यहाँ पर तेल है, पानी है, फोम टाइप है, जो कि कभी नहीं यूज करेंगे। इसमें यूज जो करना है सीटीसी आग बुझाने वाला यंत्र, यानी क्वेश्चन नंबर जो 10 का है वो सी आंसर सही हो जाएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 10 का आपका सी सही हो जाएगा। इलेक्ट्रिकल केबल में लगने वाली आग बुझाया जाता है तो कहेंगे सीटीसी आग बुझाने वाले यंत्र से। अब हम ये तो 10 क्वेश्चन हुआ, 10 क्वेश्चन के बाद आप वेट करेंगे अगले सीरीज का, आपको ALP में पूछे गए फिर से 10 क्वेश्चन हम लाएंगे और आप अपना प्रिपरेशन रिवाइज करेंगे डायरेक्शन विजन के साथ। मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। आप यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। बाकी और किसी प्रकार का मन में यदि कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जाएंगे, कमेंट करेंगे, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। आज के लिए बस इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।